हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि बाबरी मस्जिद पर सबसे पहले हथौड़ा किसने चलाया था। देखिए, बाबरी मस्जिद का निर्माण मुगल बादशाह बाबर ने करवाया था। उसने पानीपत की पहली लड़ाई में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराया था। देखिए, पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में पानीपत के मैदान में हुआ था और ये एक ऐसा युद्ध था जिसमें पहली बार कोई सुल्तान मरा था, जिसका नाम था इब्राहिम लोदी। इस युद्ध के बाद बाबर ने हिंदुस्तान में मुगल साम्राज्य की स्थापना की। देखते ही देखते उसका सल्तनत दिल्ली से अवध तक फैल गया। तब उसने अपने सेनापति को अयोध्या में मस्जिद बनवाने का आदेश दिया। दरअसल उस समय अयोध्या जो था ना, वो हिंदू धर्म का केंद्र हुआ करता था। तब उस वक्त बाबर का सेनापति मीर बाकी था। उसने इस मस्जिद का नाम अपने बादशाह के नाम पर रखा, बाबर के नाम पर, इसीलिए उसका नाम बाबरी मस्जिद हुआ। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को एक हिंसक रैली ने बाबरी मस्जिद को गिरा दिया। कहा जाता है कि बाबरी मस्जिद को गिराने के लिए सबसे पहला हथौड़ा बलबीर सिंह ने चलाई थी। इसके बाद बलबीर सिंह अपने पापों की प्रायश्चित करने के लिए मुसलमान बन गए और नाम रख लिया मोहम्मद आमिर। यानी कि बलबीर सिंह को ऐसा एहसास हुआ कि उसने कुछ गलत किया, इसीलिए वो अपना धर्म बदल लिए और अपना नाम रख लिए मोहम्मद आमिर।